दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। आज 7 सितंबर है। congress के पूर्व अध्यक्ष Rahul Gandhi आज ही के दिन कन्याकुमारी से अपनी भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत कर रहे हैं। उनकी भारत जोड़ो यात्रा हाल के वर्षों में ही नहीं बल्कि दशकों में अपने ढंग की पहली यात्रा है, जो पूरी तरह पद यात्रा है। बीच में हवाई जहाज या गाड़ी या ट्रक या, या, या कार, किसी भी वाहन का उपयोग नहीं किया जाएगा। सिर्फ सारे के सारे पदयात्री पैदल चलेंगे, लोगों से मिलते जुलते हुए, लोगों से डायलॉग करते हुए। 3570 किलोमीटर 150 दिन तक चलेंगे। 12 राज्यों से होकर गुजरेगी ये पदयात्रा और 2 केंद्र शासित क्षेत्र भी होंगे। जिन क्षेत्रों में, जिन राज्यों में ये पदयात्रा नहीं जाएगी, उन राज्यों में congress के कार्यकर्ता या समर्थक उसी तरह की पदयात्रा करेंगे, या जहां पदयात्रा की संभावना नहीं होगी वहां कोई और कार्यक्रम करेंगे। कुल 118 स्थायी यात्री Rahul Gandhi के साथ चलेंगे, बाकी राज्य यात्री होंगे और अतिथि यात्री उसमें शामिल होते रहेंगे। तो जो ये पदयात्रा है दोस्तों, पहले ये 2 अक्टूबर से होनी थी, अब कुछ पहले हो रही है, यानी 7 सितंबर को। अब क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है, इस विवाद में गए बगैर हम आपके सामने एक सवाल इस ब्यौरे पर, इस विवरण पर जरूर उठाना चाहेंगे, और वो ये कि Rahul Gandhi जिस वक्त पदयात्रा कर रहे होंगे उसी वक्त दो तरह की बड़ी राजनीतिक परिघटना दर्ज हो रही होगी। पहला, देश के दो सूबों में मतदान होगा, यानी चुनाव होगा नवंबर और दिसंबर में, और ये राज्य हैं वे जहां congress का स्टेक है, जहां congress एक महत्वपूर्ण सियासी खिलाड़ी है, एक राजनीतिक दल के तौर पे, वो हैं गुजरात और हिमाचल।
और दूसरा जो राजनीतिक मामला है वो इस दौरान जो होगा, संपन्न होगा, वो ये है कि congress पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव भी संपन्न होगा। वो 17 अक्टूबर को तारीख उसकी तय की गई है। दोस्तों, हम इस विषय पर जरूर चर्चा करेंगे कि गुजरात और हिमाचल के चुनाव क्या इस पदयात्रा के दौरान राहुल गांधी के व्यस्त होने के कारण क्या उन पर ध्यान कम जाएगा? जिस तरह गुजरात के चुनाव में पिछले, पिछले चुनाव में यानी पांच साल पहले राहुल गांधी लगातार इन्वॉल्व थे और उन्होंने युवाओं की एक अच्छी खासी टीम गुजरात में खड़ी की और यहां तक कि गुजरात के बाहर के युवाओं को लेकर वो गुजरात, गुजरात में उन्होंने मैदान में उतारा था। बहुत सारे लोग दिल्ली से गए थे, बहुत सारे लोग महाराष्ट्र से गए थे। तो क्या उस तरह का जोश, उस तरह का मोबिलाइजेशन क्या congress पार्टी कर पाएगी? गुजरात में congress पार्टी चुनाव भले ही हार गई हो पिछले चुनाव के दरमियान, लेकिन उसने लड़ाई बहुत अच्छी लड़ी थी और शुरू में तो लग रहा था जैसे वो बीजेपी को हरा देगी, लेकिन सूरत और पोरबंदर के इलाके में न जाने क्या हुआ कि रिजल्ट जो आया वो आमतौर पे लोगों को, लोगों की आशा के विपरीत था। तो गुजरात में अगर वोटिंग परसेंट देखा, वोट परसेंट देखा जाए congress का, तो वो काफी ठीक-ठाक था और इसलिए ये माना जा रहा था कि इस बार चुनाव में गुजरात और हिमाचल दोनों में वो सत्ता हासिल करने के लिए लड़ेगी। तो ये एक बात देखनी है कि क्या राहुल गांधी की पदयात्रा की ये तो तारीख तय की गई है, जो शेड्यूल तय किया गया है, क्या इससे गुजरात और हिमाचल जैसे दो महत्वपूर्ण चुनाव जो congress के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्या वो प्रभावित होंगे? congress पार्टी के जो लोग हैं इस बारे में पूछे जाने पर जवाब देते हैं कि बिल्कुल नहीं। उनका कहना है कि राहुल गांधी पदयात्रा चलती रहेगी और बीच में वो जब कभी गुजरात या हिमाचल में पब्लिक रैली, चुनाव रैली की बात होगी, वो चले जाया करेंगे और फिर पदयात्रा को ज्वाइन कर लिया करेंगे। ये एक उन्होंने तय किया है, जहां तक अभी तक हमारी जानकारी है। जब इसमें संशोधन का कोई बयान आएगा तो हम भी सुधार कर आपके सामने वो चीजें पेश कर देंगे। दूसरी बात कि ये पदयात्रा हिमाचल और गुजरात के हलकों से होकर गुजर भी नहीं रही है।
जहाँ तक हमारी जानकारी है, हिमाचल में तो बिल्कुल नहीं जा रही है और गुजरात के लगे हुए कुछ इलाकों से तो गुजर रही है, लेकिन गुजरात में उस तरह से किसी महत्वपूर्ण नगर शहर की तरफ नहीं जा रही है। इसका क्या मतलब है? तो इस बारे में अभी मैं सुन रहा था कुछ देर पहले congress पार्टी की प्रेस कॉन्फ्रेंस में केसी वेणुगोपाल जो पार्टी के महासचिव हैं और वो भी सांगठनिक मामलों के प्रभारी हैं, उनका ये कहना था कि ये जानबूझकर किया गया है ताकि गुजरात और हिमाचल में पार्टी के नेता कार्यकर्ता जो चुनाव में लगे हुए हैं वो पदयात्रा के जाने से डिसरप्ट उनका कामकाज न हो जाए, उनके कामकाज में बाधा न पहुंचे, डाइवर्जन न हो जाए। अब ये अपना अपना कैलकुलेशन है कि क्या इससे वाकई गुजरात वालों को फायदा होगा, हिमाचल वालों को फायदा होगा, या अगर गुजरात में पदयात्रा जाती तो उसका ज्यादा फायदा होता। ये एक सवाल है। और जब रिजल्ट आएंगे तो भी अच्छा या बुरा जो भी congress पार्टी के लिए रिजल्ट होगा उसको लेकर ये जो आज का कॉन्टेक्स्ट है, ये जो सवाल है, ये उठाया जाएगा। दोस्तों, अतीत में Rahul Gandhi की इस यात्रा से पहले की बात मैं कर रहा हूं, देश में अतीत में भी कई मशहूर यात्राएं हुई हैं। साबरमती साबरमती से दांडी तक, यानी नवसारी जो गुजरात का है, वहां तक पदयात्रा की गई थी महात्मा गांधी द्वारा 1930 में। 24 दिनों की उस यात्रा ने आज़ादी की लड़ाई में नया मोड़ ला दिया था। गांधी जी के साथ कुल अठहत्तर यात्री थे, लेकिन उनके द्वारा नमक कानून तोड़े जाने के बाद पूरे देश में उबाल आ गया और लाखों लाख लोग सत्याग्रह में शामिल हो गए। तो वो वो एक पदयात्रा थी जिसने आज़ादी की लड़ाई को एक मोमेंटम दिया। दूसरी पदयात्रा जो बड़ी मशहूर हुई और इसके कारण चंद्रशेखर को पदयात्री कहा जाने लगा। चंद्रशेखर यानी अध्यक्ष जी जिनका नाम था, आमतौर पे उनके समर्थक उनको अध्यक्ष जी कहा करते थे। यहाँ तक कि प्रधानमंत्री जब वो बन गए तब भी आ, कुछ दिनों के लिए वो प्रधानमंत्री बने, कुछ महीनों के लिए, तो उनके बहुत सारे समर्थक उनको अध्यक्ष जी कहा करते थे। तो चंद्रशेखर जी जो पदयात्री बन गए वो 6 जनवरी से उन्नीस सौ तिरासी की 6 जनवरी से 25 जून तक उन्होंने पदयात्रा की और उनकी भी पदयात्रा काफ़ी लंबी थी, कन्याकुमारी से दिल्ली के राजघाट तक थी। क्या मकसद था?
इसलिए हम मकसद की बात कर रहे हैं क्योंकि राहुल गांधी की इस पदयात्रा के मकसद पर हम आज की अपनी इस चर्चा में जरूर आपके सामने अपनी बात रखेंगे। तो आखिर चंद्रशेखर की जो पदयात्रा थी, गांधी जी की पदयात्रा तो आज़ादी की लड़ाई थी, चंद्रशेखर जी की क्यों थी? दोस्तों, उस पदयात्रा को हमने देखा था। तो चंद्रशेखर जी की जो पदयात्रा थी, जनता पार्टी में बहुत बड़ा बिखराव था, उस बिखराव को बचाने की थी, सरकार में आने की थी, लेकिन सरकार में इतनी जल्दी नहीं आ सके लोग। इंदिरा गांधी की सत्ता थी और चंद्रशेखर को पीएम बनने का मन तो बहुत था। वो तो आपको याद होगा कि जब चंद्रशेखर जी जब राष्ट्रीय अध्यक्ष थे जनता पार्टी के, तब भी वो लगातार कोशिश करते रहे। वीपी सिंह से उनके जो कॉन्ट्रडिक्शन और झगड़े थे, उसमें भी लोग बोलते हैं कि पद की महत्वाकांक्षा थी। लेकिन 1990 के 10 नवंबर को उनको वो मौका मिला, यानी तिरासी के सात साल बाद, 83 में उन्होंने यात्रा की थी, सात साल बाद उनको प्रधानमंत्री का पद मिला, वह भी कुछ महीनों के लिए, और 21 जून इक्यानवे तक वो पीएम रहे। दोस्तों, एक पदयात्रा और की, एक रीजनल लीडर ने कांग्रेस पार्टी के बड़े कद्दावर नेता साबित हुए वाईएस राजशेखर रेड्डी, और उन्होंने विपक्ष के नेता के तौर पे आंध्र प्रदेश के रंगा रेड्डी से होते हुए तमाम जो सूखाग्रस्त 11 जिले थे उस समय, उनसे होते हुए श्रीकाकुलम में उन्होंने कल्मिनेट किया अपनी यात्रा को। चुनाव जीत गए। अगला चुनाव जब हुआ, जिस चुनाव को मैंने एक रिपोर्टर के तौर पे कवर किया था, उस चुनाव को वो जीत गए। लोगों को भरोसा नहीं था कि कांग्रेस की सत्ता में वापसी होगी, लेकिन चंद्रबाबू नायडू की सरकार चली गई। गर्मियों में वो पदयात्रा शुरू हुई थी। और एक पदयात्रा और हुई थी जो संक्षिप्त थी लेकिन महत्वपूर्ण थी कि 2018 के मध्य प्रदेश चुनाव से पहले कांग्रेस के नेता दिग्विजय सिंह ने भी नर्मदा यात्रा की थी। लिमिटेड होने के बावजूद उसका इंपैक्ट था। तो दोस्तों, इस तरह राहुल गांधी की जो मौजूदा पदयात्रा है, इन यात्राओं के अगर श्रृंखला में देखा जाए तो बहुत महत्वपूर्ण यात्रा है। और यह महज संयोग नहीं है कि उन्होंने यात्रा शुरू करने से पहले गुजरात जाकर साबरमती आश्रम में महात्मा गांधी की स्मृति को सलाम किया और उन्होंने अपने मन में क्या बात कही, क्या सोचा, ये तो वही बता सकते हैं, लेकिन निश्चित रूप से वह इस यात्रा को लेकर खासे गंभीर हैं। एक बहुत महत्वाकांक्षी ये प्रकल्प है और यात्रा का जो खाका खींचा गया है उससे लगता है कि इस महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट में सामाजिक ताना बाना जो देश का है उसको बचाना तो शामिल है ही है, लेकिन सिमटती हुई congress को फिर से बड़े दायरे तक फैले हुए एक संगठन के रूप में ताकत देना और निश्चित रूप से कोई पार्टी कहे न कहे, कोई नेता कहे न कहे, यह भी उसमें शामिल है कि कैसे congress सत्ता में आए, मोदी राज से मुक्ति कैसे मिले, यह भी कांग्रेसियों का एक बड़ा सोच है। तो मुझे लगता है कि इस यात्रा के बारे में कुछ चीजें कही गई हैं, कुछ चीजें नहीं कही गई हैं। देश के कई शहरों से कल पार्टी के प्रवक्ताओं ने यात्रा के आगाज का जो ऐलान किया था, उनके बयानों को अगर आप बारीकी से देखें तो ऐसा बिल्कुल साफ लगता है कि इस यात्रा का अहम मकसद देश को उस मोदी राज से मुक्ति दिलाना है जिसमें देश का ताना बाना टूट रहा है। उनके मुताबिक, congress के मुताबिक, उनको लगता है कि देश बचेगा नहीं। आज ashok gahlot, राजस्थान के मुख्यमंत्री, उन्होंने तो खुलकर कह दिया कि जिस तरह की नीतियां मौजूदा सरकार एडॉप्ट कर रही है उससे क्या जाने कि भविष्य में गृह युद्ध की स्थिति पैदा हो जाए। पूरे देश के ताने बाने को तोड़ा जा रहा है। कम्युनिटीज, कास्ट, समाजों और समुदायों में झगड़ा पैदा किया जा रहा है। अविश्वास का माहौल गहराया जा रहा है। ashok gahlot ने साफ तौर पे कहा कि इस यात्रा का मकसद ताने बाने को जिंदा रखना है, सुरक्षित रखना है और किसी भी तरह के गृह युद्ध जैसी परिस्थिति को टालना है, खत्म करना है। ये शांति की पदयात्रा है, ये अहिंसा की पदयात्रा है, ये प्यार की पदयात्रा है, ये शांति की पदयात्रा है। ये कुछ बातें ashok gahlot ने बहुत अपने खास देशी अंदाज में कह डाली, जो आमतौर पे rahul gandhi के जो बौद्धिक सलाहकार हैं वो इतने साफ ढंग से नहीं कहते। बहुत सारे rahul gandhi की इस यात्रा में बहुत सारे उनके ऐसे सलाहकार भी जुड़े हुए हैं जो एनजीओ-मार्का हैं, वो बहुत सारी बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं। ऐसा लगता है कि सामाजिक सुधार और सामाजिक विचार के प्रचार का कोई बहुत बड़ा ये अभियान चल पड़ा है।
अब मेरा कहना है दोस्तों कि क्या एक यात्रा करने से सामाजिक सुधार की धारा बह बह जाएगी? क्या हमारे देश में जातियाँ, धर्म, संप्रदाय, इनके जो मसले हैं, ये सबको एक बारगी ही निपटा लिया जाएगा 150 दिनों में? ऐसा संभव नहीं है। न तो congress के पास वैसा कोई विचार दिखाई देता है और न तो उसके पास इस तरह की कार्यकर्ता कतारें हैं। इसलिए मुझे लगता है कि इतने महत्वाकांक्षी प्रकल्प के बीच पार्टी के एजेंडे को, मौजूदा राजनीतिक परिदृश्य को और दार्शनिक और वैचारिक जो एक आर्टिफिशियल प्रकल्प बुना जा रहा है, दोनों के बीच में घालमेल करना सही नहीं होगा, कंफ्यूजन भी क्रिएट करेगा। इसलिए मैं मानता हूँ कि ashok gahlot एक अनुभवी नेता हैं congress पार्टी के। उन्होंने आज जो बातें कही प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वो बहुत साफ और सटीक थी और उन्होंने पदयात्रा के अहम एजेंडे को एक तरह से उद्घाटित किया। तो दोस्तों, पदयात्रा का ये जो कार्यक्रम है निश्चित रूप से बहुत बड़ा है। इसकी कोई भी व्यक्ति, मैं नहीं समझता कि कोई राजनीतिक कारण अगर हो तो अलग बात है, वरना कोई भी आम नागरिक कहेगा कि ये एक अच्छा कदम उठाया गया है। बरसों बरस से congress जो है ठप पड़ी सी थी, बीच में कभी-कभी कोई फुलझड़ी छोड़ती थी, कभी कुछ करती थी और फिर खामोश हो जाती थी, लेकिन एक निरंतरता जिस कार्यक्रम में है उसका असर पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब देखना है कि इस पदयात्रा को, इसके मकसद को पदयात्रियों के जो चीफ या नेता Rahul Gandhi हैं वो कैसे अचीव करते हैं, क्योंकि वो तमाम राज्यों में जा रहे हैं, लोगों के से संवाद कर रहे हैं, तरह-तरह के सवाल उठेंगे, उन सवालों के बारे में क्या वो जवाब देते हैं। उदाहरण के तौर पे अब कश्मीर में जब वो पहुंचेंगे तो परिसीमन का सवाल उठेगा, मतदाता सूची में जो भारी हेराफेरी करने का विवाद खड़ा हो गया है कश्मीर में, वह भी उठेगा। आर्टिकल 370 को लेकर congress की जो कंफ्यूजिंग जो पोजीशन थी, कभी कुछ कहना कभी कुछ कहना, वह भी उठेगा। तो जम्मू कश्मीर में उसके एक नेता गुलाम नबी आजाद बड़े रहस्यमय ढंग से पार्टी छोड़ चुके हैं। तो उसमें कश्मीर की आवाम को यह चाहिए जवाब कि congress कहाँ खड़ी है। और बहुत बहुत जोखम है, बहुत जोखिम है कि जैसे ही कुछ वो कहेंगे, भारतीय जनता पार्टी आरएसएस की जो मशीनरी है, प्रोपेगेंडा मशीनरी, उनके खिलाफ बहुत सारी बयानों का, बहुत सारी आलोचनाओं की बौछार भी करेगी। क्योंकि इस देश को, इस हमारे समाज को पिछले कुछ वर्षों से जिस तरह से ध्रुवीकृत कर दिया गया है कि सच बोलना कठिन लोगों का हो गया है। धर्म, संप्रदाय, जाति और तमाम तरह के सामुदायिक जो अंतर्विरोध हैं, उन अंतर्विरोधों से इतना बड़ा बावेला खड़ा किया जाता है अपने समाज में कि सच की आवाजें आवाजें दब जाती हैं। मुझे लगता है कि आज सच बोलने की जरूरत है। क्या राहुल गांधी सच बोलने का जोखिम लेंगे? क्योंकि ऐसे में उनकी चुनावी संभावनाएं, उनकी पार्टी की चुनावी संभावनाएं भी प्रभावित हो सकती हैं। देश की जनता को सच बताने की जरूरत है और सच बहुत कड़वा है। अगर माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों पर अटैक किया जा रहा है, उनको द्वयम दर्जे का नागरिक, बल्कि ऐसा लगता है कि कई क्षेत्रों में तो उनकी नागरिकता भी छीनने की कोशिश की जा रही है और छीन ली जाए तो कोई आश्चर्य आश्चर्य नहीं है। ऐसे माहौल में अगर उनके पक्ष में आवाज उठाता है कोई तो बहुत आसानी से उसको मेजॉरिटी कम्युनिटी का विरोधी घोषित किया जा सकता है। व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी अचानक एक्टिव हो जाएगी। ये तमाम जोखिम है। इसका मतलब यह है कि आप इस यात्रा के जरिए अपने सच्ची, सरल, सहज बातों से क्या आम जनता के दिले दिल और दिमाग में छाए हुए अंधेरे को छांट पाएंगे? क्या लोगों को विवेक के साथ खड़ा होने के लिए ताकत दे पाएंगे? अगर दे पाएंगे तो इस पदयात्रा का कोई जवाब नहीं। निश्चित रूप से ये हमारे समाज के, हमारे देश के इतिहास की एक बहुत गौरवशाली और एक बहुत महान यात्रा साबित हो सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं। अगर नहीं ऐसा किया जा सका तो इतिहास में ये यात्रा तो याद की जाएगी, लेकिन इस पर सवाल भी उठेंगे। कितना फायदा congress को होगा और राहुल गांधी को, ये बाद में पता चलेगा। लेकिन हम इस यात्रा को एक जर्नलिस्ट, एक नागरिक के तौर पे गंभीरतापूर्वक लेते हैं और इसको उसी गंभीरता के साथ इसे वॉच करेंगे, देखते रहेंगे कि आगे आगे होता है क्या। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।